Hello friends, welcome to Tech Talk Lalitesh YouTube channel. आज हम बात करेंगे कि MicroWIN programming software में हम लोग सब्ट्रैक्ट्स यानी सब इंटीजर यानी इंटीजर math में सब ट्रैक्ट इंस्ट्रक्शन कैसे यूज करते हैं, यानी सब्ट्रैक्ट इंटीजर। जैसे प्रीवियस वीडियो जो मैंने आपको add integer add double integer के बारे में बताया था, आज सब्ट्रैक्ट यानी एक वैल्यू से दूसरी वैल्यू को हम माइनस कैसे करेंगे उसकी बात करेंगे। तो सबसे पहले हमने बहुत सिंपल सा काम किया कि एक काउंटर ले लिया, जैसा कि हम प्रीवियस वीडियो जो भी बताया था मैंने आपको, और इससे हमने एक काउंटर से पल्सेस काउंट कराई, यानी इनपुट जीरो एक सी जीरो काउंटर काउंट करेगा और उसके बाद क्या होगा कि जैसे ही ये टेन पल्स टेन मैंने प्रीसेट वैल्यू सेट किया है, जब ये टेन पे चला जाएगा तो automatically C zero bit on होगी और ये काउंटर रिसेट हो जाएगा। ये बहुत छोटा सा काम किया है। इसी तरीके से मैंने मैंने ऑटो रिसेट किया, यानी आप पल्सेस देते रहेंगे आई जीरो डॉट जीरो से तो ऑटोमेटिक चलता रहेगा, ऑटो रिसेट करेगा। और यहाँ पर ये सी वन काउंटर है, दूसरे इनपुट को यूज किया। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, हमारे पास हमें पता है कि हमारे दोनों काउंटर इंटीजर वैल्यू सपोर्ट करते हैं, तो सब्ट्रैक्ट इंटीजर डायरेक्ट हम यूज कर सकते हैं, हमें कुछ और करने की जरूरत नहीं है। लेकिन हाँ, एक काम करेंगे, पहले सी जीरो सी वन दोनों काउंटर की वैल्यू को एक जगह मूव करा लेंगे किसी वर्ड एड्रेस पे। तो सबसे पहले एक काम करते हैं, यहाँ से एक एन सी इंस्ट्रक्शन ले लिया एम जीरो डॉट जीरो। उसके बाद मैं यहाँ पर क्या करूँगा, मूव इंस्ट्रक्शन यूज करूँगा, मूव वर्ड। वर्ड इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि मेरे काउंटर हमारे वर्ड वैल्यू सपोर्ट करते हैं और हमें वर्ड वैल्यू को सेंड करना है वर्ड एड्रेस पे। तो दो काउंटर है हमारे यहाँ पर, यानी मूव वर्ड और यहाँ पर भी मूव वर्ड, यानी कुल मिला के देखेंगे सी जीरो सी वन दो हमारे काउंटर है और दोनों की वैल्यू को हम चाहते हैं एक वर्ड एड्रेस पर मूव हो जाए। तो पहले वाले मूव ब्लॉक में सी जीरो पहले काउंटर के लिए, सी जीरो काउंटर की वैल्यू जब वो काउंटर काउंट करेगा एम डब्ल्यू से मैंने यहाँ पर टू पे लेके चला गया, और दूसरे वाले काउंटर जब काउंट करेगा तो एम डब्ल्यू फोर पे चला गया। यानी कुल मिला के यहाँ पे अगर देखेंगे तो दो काउंटर है मेरे पास C zero and C one, दोनों काउंटर हमारे मेमोरी मतलब मूव वर्ड यानी सी जीरो पे अगर वैल्यू चेंज होगी तो एम डब्ल्यू टू पे जाएगा, सी वन पे होगा तो फोर पे जाएगा। अब हम क्या करना चाहते हैं कि मैं चाहता हूं कि सी जीरो काउंटर काउंट करे पल्सेस, इसकी वैल्यू जो भी होगी उससे सी वन माइनस हो जाए, यानी सी वन काउंटर काउंट करे जो भी पल्सेस और सी जीरो करे तो सी जीरो में से सी वन वैल्यू जो काउंटर है वो माइनस हो जाए, यानी एम डब्ल्यू टू में से एम डब्ल्यू फोर पे जो वैल्यू होगी माइनस हो जाए। तो हम यहाँ से क्या करते हैं, एक सब्ट्रैक्ट इंस्ट्रक्शन यूज करते हैं, यानी मैं यहाँ पर इंटीजर math में जा रहा हूँ, यानी सब आई, यानी सब आई मैंने ले लिया सब्ट्रैक्ट इंटीजर। अब एम डब्ल्यू टू पे जो भी काउंटर चलेगा यानी सी जीरो काउंटर काउंट करेगा, जो वैल्यू एम डब्ल्यू टू पे जाएगी वो I N one में रख दिया। इसका मतलब ये होता है कि I N one पे जो वैल्यू चलेगी, जो भी वैल्यू आएगी उसमें से I N to पे जो भी वैल्यू होगी वो माइनस हो जाएगी, यानी एम डब्ल्यू टू में से, और यहाँ पे दूसरा काउंटर सी वन पे जो जा रहा है मेरा एड्रेस एम डब्ल्यू फोर, वो उस पर जो भी वैल्यू होगी वो माइनस हो जाएगी। अभी ये हो गया कि एम डब्ल्यू टू पे जो भी वैल्यू होगी वो एम डब्ल्यू फोर वाली वैल्यू माइनस हो जाएगी और जो भी रिजल्ट आएगा आउटपुट चला जाएगा लाइक एम डब्ल्यू सिक्स। तो अभी यहाँ पे क्या हो गया, दो काउंटर है C zero and C one, M W two और एम डब्ल्यू फोर दो काउंटर है। जो भी वैल्यू आ रही है वो वर्ड पे जा रही है, यानी एम डब्ल्यू टू में से M W four value minus हो जाएगी और रिजल्ट मेरा एम डब्ल्यू सिक्स पर चला जाएगा। इस तरीके से हमने ये एड्रेसेस किए। अब यहाँ से इसको एक बार कंपाइल कर लेते हैं। कंपाइल पे कोई एरर नहीं है, यानी दो काउंटर हो गए C zero and C one, दोनों काउंटर की वैल्यू को मैंने मूव करा दिया एक पर्टिकुलर वर्ड एड्रेस पे, और वर्ड एड्रेस से हमने क्या किया, एम डब्ल्यू टू में से एम डब्ल्यू फोर जो वैल्यू माइनस हो जाएगी तो रिजल्ट सिक्स पे आ जाएगा। उसके बाद मैं फाइल में जाके एक्सपोर्ट कर दूंगा और इसको यहाँ पर किसी नाम से सेव करूंगा, से सबट्रैक्ट आई के नाम से मैंने एक्सपोर्ट कर दिया डॉट ए डब्ल्यू ए फाइल। क्यों किया, क्योंकि मुझे सिमुलेशन पे काम करना है। अगर सिमुलेशन पे काम नहीं करना है, डायरेक्ट करना है, तो आप डायरेक्ट यहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हो। उसके बाद मैं यहाँ से सिमुलेटर ओपन करूँगा, प्रोग्राम में जाऊँगा, लोड करूँगा और एक्सेप्ट करने के बाद जो भी फोल्डर है उसमें जिस नाम से सेव किया है, लाइक मैंने सबट्रैक्ट इंटीजर के नाम से सेव किया, सेलेक्ट करके ओपन कर लीजिए और उसके बाद यहाँ से मैक्सिमाइज कर देंगे। अब इसको यहाँ से कंट्रोलर रन मोड में लेके चले जाइए और अब यहाँ पे आप ध्यान से देखेंगे तो सबसे पहला काम यह है कि पहले यानी सी जीरो काउंटर से पल्सेस को कुछ काउंट करा लेते हैं। अब यहाँ पर मैंने काउंट कराया, थ्री हो गया, फोर हो गया, फाइव हो गया, इस तरीके से मैंने पांच पल्सेस काउंट करा ली। अब यहाँ पे देखेंगे सी वन काउंटर, क्योंकि मैंने ऐसा कुछ किया है कि सी जीरो काउंटर जो भी काउंट करेगा उसमें से सी वन काउंटर की जो भी पल्सेस आएंगे, जो भी काउंटिंग काउंटेड पल्सेस आएंगे वो माइनस हो जाएंगे। तो मैं काउंटर नंबर जो जीरो है उस पर पांच मैंने पल्सेस को काउंट करा लिया। काउंटर वन पे मैं कुछ कम पल्सेस करा लेता हूँ, लाइक टू कर लेता हूँ। तो सी वन काउंटर ने दो पल्सेस काउंट की और सी जीरो ने फाइव। अब यहाँ पे देखिए मूव इंस्ट्रक्शन का यूज करके मैंने जो वैल्यू है उसको ट्रांसफर कर दिया, यानी कर, मतलब मूव करा दिया। सी जीरो की वैल्यू को एम डब्ल्यू टू में फाइव आ गया, सी वन के एम डब्ल्यू फोर में। अब देखिए सबट्रैक्ट इंटीजर ध्यान से देखेंगे तो एम डब्ल्यू टू पे पहले काउंटर की वैल्यू फाइव है, एम डब्ल्यू फोर पे दो है, तो पांच में से दो यानी फाइव माइनस टू होगा तो रिजल्ट हमारा एम डब्ल्यू सिक्स पे थ्री आ गया। यानी होगा ये कि मेरा जो सी जीरो काउंटर काउंट करेगा पल्सेस, उसमें से सी वन वाले काउंटर के पल्सेस माइनस होकर रिजल्ट एम डब्ल्यू सिक्स में चला जाएगा। जैसे अभी मैं सी जीरो काउंटर से काउंट करा लेता हूँ कुछ पल्सेस लाइक दिस।
तो यहाँ पे देखेंगे कि एम डब्ल्यू टू में एट है और एम डब्ल्यू फोर में टू है, तो एट माइनस टू रिजल्ट हमारा सिक्स आ गया। इस तरीके से हम सब्ट्रैक्ट इंटीजर यूज करते हैं। और अगर मैं दूसरे काउंटर से एक और पल्स काउंट करा लूँ, जैसे ये थ्री पर है, यहाँ देखेंगे एट माइनस थ्री रिजल्ट हमारा फाइव आ गया। इस तरीके से सब्ट्रैक्ट इंटीजर हम लोग यूज करते हैं। कोई भी वैल्यू को अगर माइनस कराना हो तो बहुत आसानी से किया जा सकता है। सो होप आपको वीडियो पसंद आया हो तो जरूर लाइक कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर करें। So thanks for watching my videos, thank you so much.